नमस्कार स्वागेते आप सभी का आप देख रहे हैं जनतंतर टीवी और उत्राखंड की बात के साथ मैं हूँ आपके साथ पसंद शर्मा द्यारादून में उत्राखंड लोकसे भायोक की और साथी न्युक्ति पत्र वित्रण कारक्रम का आज़वन यहाँ पर किया गया इस दौरान मुख्यमंतरी बुश्कर सिंग धामी ने अधिश्वासी अधिकारी वेकर और साथी राजस्व निरिक्षकों को न्युक्ति पत्र यहाँ पर वित्रित किये यह कारक्रम मुख्यमंतरी कैम्प का रेले के मुख्य सेवक सदन में आज़वित रहा इस दौरान मुख्यमंतरी बुश्कर सिंग धामी ने देप प्रजुलेत कर कारक्रम का शुभारंप के क्योंकि आज मुख्यमंतरी विवांट में असिस्टेंट प्रोफिसरों के हूप में हर सट नए सदस्यों की निउप्ति उड़ी है और जैसा धंजिंगी ने बताया कि इसके बाद जाथ से भी ज्यादा और भी जो है हमारे अभियतियों को इसके निउप्ति मिलने वादी है मैं आज आज आप सदी के उच्वल लोजसी की कामरा करता हूँ और आप सदी जो जिम्मेदारी आप सब को मिली है उसका निर्वन महुत ही इमानदारी से करेंगे और उड़ाकट को एक उच्वल बहतार नो मादर सराज्य बनाने के लिए काम करेंगे वो दिन आज आपका आगया जिसमें आपकी महनद आपकी लगन आपकी सिच्छा आपके अभिवादों के माता पिता के असरबाद से गुरुजनों के असरबाद से बड़ों के असरबाद से और महभान की करपा से आज आप सब को आज इस ववागे का दिन प्राप्त हुआ ह उत्राखन सरकार इस समय चर्चाओं में हैं कारण है अगनिवीर योईशना दरसल उत्राखन के मुख्यमत्री बुश्कर सिंग धामी ने राज्य से वाव में अगनिवीरों को आरक्ष्ण देने की घोशना की है इस पर ये खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं अगनिवीरों के लिए नया प्लैन धामी सरकार का बड़ा एलान चार साल देश सेवा के बाद नौकरी देगी सरकार सेना में अगनिवीर योईशना के खिलाफ राश्चे इस्तर पर विपक्षी दल मोर्चा खोलेवे हैं विपक्षी दलों के नेताओं ने इस योईशना को युवाओ के साथ धोखा भी करार दिया हलागे समय समय पर केन सरकार और बीजेपी संगठन अगनिवीर पर सफाई पेश करते रही हैं लेकिन इसके बावजूद ये मुद्दा चुनाव में च्छाया रहा अब उत्राखंड में मुख्यमंद्री पुषकर संगामी ने भी अगनिवीर योचना को लेकर बड़ा बयान दे दिया CM धामी ने ये साफ कर दिया कि उत्राखंड सरकार अगनिवीरों के वापस लोटने के बाद उन्हें विशेश तोर पर प्रात्मिक्ता देने जा रही है ऐसे युवाओ को सरकार उत्राखंड में समायोचित करने के लिए कदम उठाई की अगनिवीरों के लिए ये किसी तोफ़े से कम नहीं है धामी सरकार ने अगनिवीर योचना के तहट सेना में 4 साल की सेवा पूरी करने के बाद रिटायर होने वाले युवाओ के करियर को लेकर बड़ा फैस्टा लिया सियम धामी ने युवाओ को राज्ये के सरकारी विभागों में आरक्षन देने की घोशना की ये आरक्षन पुलिस और अन्य सरकारी विभागों में दिया जाएगा इसके लावा एक कौशल विकास योचना भी तयार की जा रही है जिससे अगनिवीरों को रोजगार के बहतर अफसर मिल सके। दरसल अगनिवीद योचना पर पूरे देश में सियासी घमासान मचा हुआ है। इसी बीच उत्राखंड सरकार ने हर्याना की तर्ज पर एलान कर दिया। क्या है उत्राखंड सरकार का प्लैन? रिटायर जवानों को जॉब्स, अगनिवीरों को सरकारी विभागों में समायोचित, अगनिवीरों को प्राथमिक्ता, अगनिवीरों को रोजगार के भरपूर अफसर, कैबिनेट में आ सकता है प्रस्ताव, सैनिक कल्यान विभाग प्रस्ताव बनाने में जुटा। CM पुशकर सिंगामी ने इसी साल जून में अधिकारियों को एक रोड मैप तयार करने का निर्देश दिया था CM धामी ने कहा था कि रिटायर होने वाले अगनी वीरो को उत्रखन सरकार की सेवाओं में कैसे शामिल किया जाए इसे लेकर रोड में अब बनाये जाए CM धामी ने कहा सरकार सेना में 4 साल की सेवा पूरी कर चुके अगनी वीरो को रोजगार देने के लिए एक मजबूत कारितम को अंतिम रूप बे रही है इस योज़ना में उत्रखन पुलिस और अन्य राज़े सरकार के विभागों में अगनी वीरो की भरती के प्रस्ताव शामिल है इसके अलावा रिटायर अगनी वीरो को विभिन क्षेत्रों में रोजगार संबंदित प्रशिक्षन देने के लिए एक कोशल दिकास कारिक्टम तयार किया जा रहा है मुख्य मंत्री धार्मी ने दिकारियों को इन प्रस्तावों को शेग्र तयार करने के निर्देश दिये 2022 को मैंने तभी ट्विट किया था कि पुली समेच जितने भी हमारे राज़्ी के अंदर काम करने वाले विभाग है जिन जिन विभागों में भी हम जो देश सेवा करने के बाद अगनी भी राएंगी उनको समाई भी करेंगी उनको प्राप्रिक्ता देंगी और आरक्षन का साथ में अगर कोई एक्ट वगरा बनाना होगा तो हम विधानसभा में भी तो लेता जाएंगी तो यदि जरूरी हुआ तो इन्हें आगामी विधानसभा सत्र में सदन के पटल पर पेश किया जा सकता है सीम का कहना का उत्रखन ऐसा प्रदेश है जहांकि युवा बड़े स्तर पर भारतिय सेना में भरती होते हैं सेना में चार साल की सेवा पूरी करने के बाद अगनी वीरों को नियोजित करने में राजिस सरकार अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं रखेगी सरकार ये सुनिशित करने के लिए प्रतिबद है कि अगनी वीरों को उनकी सेवा के बाद रोजगार के प्रयापते अफसर प्राप्त हो मुख्यमंत्री ने इस बात पर जोर दिया कि राज्य सरकार इन विवाओ के रोजगार के सुविधा में कोई कसर नहीं छोड़े की 2022 में लॉंच हुई थी योचना 2022 में के इन सरकार ने सशास्त्र बलो को दक्ष बनाने और रक्षा पेंशन दिल को कम करने के लिए अगले पत योचना लॉंच की थी इसी ओचना के तहट सेना, नौसेना और वायू सेना में चार साल के अल्प कालिक अनुबंद पर करनियों की भर्ती की जाती है पुल वार्शिक भर्ती में से सिर्फ 25 फीजदी को इस्थाई कमेशन के तहट अगले 15 सालों तक बने रहने की अनुमती दी जाती है इसी ओचना का पुरे देश में विरोध हुआ, आंदोलनकारियों ने कहा चार साल के बाद सेवा छोडने वालों का करियर खराब हो जाएगा जिस पर अब राज्य सरकारे अगनी वीरों के लिए आगे की प्लैनिंग पर काम कर रही है योरी पूर्ट जनतन रगी शिव भक्त जिसका बड़ी बेसबरी के साथ इंतिजार कर रहे थे, वो सावन का महिना आज 22 जुलाई से शुरू हो चुका है और आज से सावन महिने की शुरुआत हुई है, पावन शुरुआत है, भक्ति में माहोल सब जगा देखने को मिल रहा है धार्मिक देव भूमी में इस समय कावड ग्यात्रा की धूम मची हुई है एरदवार इस समय बम बम बोले के जयकारों के साथ गुंज रहा है, देखे रिपोर्ट सावन की शुरुआत शिव की महिमा आया सावन का महिना सडको परुम्डा कावडियों के सेला कावड में भक्ति के रंग जयकारी किसंद भुलिनात की दया पूरी हो की मनु कामना शिव भक्त जुसका पेश सबरी से इंतिजार कर रहे थे, वो सावन का महिना 22 जुलाई यानि क्या आज से लग क्या है आज से सावन महिने की शिर्वात हो गई है और सावन की पहली सोंबार के देन मंदिरों में भोले नात की विशेश पूजा की ज़ा रही है सावन महिने की शिर्वात सोंबार से हुई है ऐसी में आज की दिन शिर्व्टी की पूजा के लिए बिहत शुमाना ज़ा रहा है पूरे अजता के सावन के सावन आता हूं हर साला ता हूं हर साला तो पहला सोंबार मेरा इसी कंखन में ही होता है सिनातन धर्मी भगवान शिप को भूली शंकर भी कहा गया है दरसल उम्हुनी बड़ी असानी और सिरल्त से प्रसंद किया जा सकता है धार्मिक मानिताओं के अनुसार शिप जी को कुछ चीजे पेहत पसंद है सावन का पहला सोंबार आज है और सावन का अंतिन सोंबार 19 सकस को पड़ वहा है इस सावन में कुल पाच सोंबार आ रही है सावन में पाच सोंबार पहला सावन सोंबार व्रद 22 चुलाई दूसरा सावन सोंबार व्रद 29 चुलाई तीसरा सावन सोंबार व्रद 5 अगस्त चौथा सावन सोंबार व्रद 12 अगस्त सावन के पहली सुमवार को पूरे दीश में श्रधालू भगवाज शिफ को समर्पित प्रात्ना और अनुष्ठालू के साथ मनाते हैं इसमें मंदिरों में प्रसाच चढ़ाना और गंगा जैसी नदियों में पवित्र टूप की लगाना शाविल है इस शुब दिन पार देश भर के शिफ मंदिरों में बड़ी संख्या विश्रधालू एकत्रित हुए और कई लोगों ने गंगा में पवित्र टूप की लगाए मुख्यमंद्री पुश्कर सिंग थावी ने भी सवी भक्तों को सावन के पहली सुमवार की बढ़ाई दी सावन के पहली सुमवार के अफसे पर आश्रधालू ने पी कावड यात्रा भी शुरू की है जो मैंने मांगा है वो यहां मेरे को मिला है मैं अपने सच्चे मन से आस्ता लेकर आता हूँ और जितने भी भक्त हैं उन से सभी से यही कहता हूँ कि सच्चे मन से भॉले की शेवा करने के लिए आई साल यहां आते रहिए और भॉले के नाम से कावड उठाते रहिए बोल बम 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 बोल बम नायवे दो दिन हो गए मैंने लिशीकेश भी गया नेलकंट भी गया लेकिन मेरे को अभी तक एकदम आनन्द पूर्वा है सर्दा से मैं पूरा यहां सभी मंदिरों में चरण इस्पैस किये हैं और अभी मेरा मन ऐसा लग रहा है कि मैं हर साल ऐसे आता रहूँ मुखी मंत्री पुषकर जिंग धामी ने कावड यात्रा विश्वाबिल शिव भक्तों का कर्मचूशी से स्वागत किया धामी ने कहा कि कावड यात्रा में सभी शिव भक्तों का हार्तिक स्वागत है मैं भगवाल शिव से सभी शिवभक्तों की सुख़द और मंगल में यात्रा की प्रात्ना करता हूँ सावन महीने का पहला दिन हिंदू के लिए पहुत महत्व रखता है इस पवित्र अवधी के दोरान लोग दीश भर के मंदिरों में जाकर भगवान शिव के प्रतिय अपनी भक्ती व्यक्त करती है सुरुक्ष अजिंसियों की माने तो यूपी दिल्य अंसियार हरियाना आदी राच्यों में करीब 40 लाग का वड़ियों के पहचने की उम्मीद जताई जा रही है ब्यूरो रिपोर्ट चन्तंद्र टीवी उत्राखंड में पिछले 24 गंटे से मुसलाधार बारिश लेगातार जा रही है खासकर कुमाईू मंडल के अगर बात करें तो कुमाईू मंडल में अब बारिश का जोर जादा देखने को मिल रहा है दहरादून और हरदवार में भी बारिश से जन जीवन पूरे तरीके से अस्तिवेस्त हो चुका है मुसल विभाग का कहना है कि अगले पूरे हफ़ते में जादा तर जिलो में बारिश की जो एक्टिविटी है वो जादा देखने को मिलेगी इस पर एक रिपोर्ट हमने तयार किये कहां कहां कितनी बारिश कब कब होकी इस रिपोर्ट में देखिए जन जीवन अस्त वी अस्त अगले पूरे हफ़ते बरसेंगे बादल दूबे घर इलड़ जर उत्रकन में मौसम विभाग ने भारी बारिश का इलड़ जरी किया है बारिश की वज़े से पहाडों पर परिशानी काफी बढ़ गई है मौसम विभाग ने बारिश को देखते वे लोगों से सतरक रहने की अपील की इसके साथ ही नदी नालों की पास जाने से बचने की चेतावनी भी दी है बात करें अगर देहरदून समेत पौड़ी, चमपावत और ननिताल जिले के कुछ हिस्तों की तो तेज गरजना के साथ भारी बारिश का येलो एलर्ट भी चारी कर दिया है बीते 24 गंटे में प्रिदेश के कुमाईू और गड़वाल के दिखतर जिलों में भारी बारिश देखने को मिल रही है इधर देहरदून जिले के मौकमपूर में सबसे तेज बारिश हो रही है कुमाईू के जददर चेत्रों में 125 mm बारिश तरज की गई कुमाईू रेजन के बनबसा में आज भारी बारिश की बज़े से 98 mm बारिश रिकॉर्ड की गई उत्राकन के अमूमन जिलों में सुभा से ही तेज बारिश हो रही है मैदानी लाकों का हाल इस वक्त सबसे बुरा है राज़ानी देरदुन में सुभा हुई मूस्राधार बारिश की बज़े से सडकों तक पानी आ जाने से लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा सडकों के किनारे नालिया चोक होने पर निगम के कर्मचारियों ने चोक हुई नालियों को खुईवाया यही हाल हर्दवार का भी है जहां बारिश ने सुभा से ही काबड यात्रा पर असर डाला है उत्राकन के अधित्तर जिलों में मौसम इभाग ने आज भी बारिश होने के आसार जताई थी यह आसार सही साबित हुए है मौसम इभाग ने बारिश के एक्टिविटी कम होने की वज़े से कुमायू रीजन के निताल, चमपावत, उधम सिंग्डगर, पिथोरागर और बागेश्वर के लिए रेड एलर्ट की जगा औरेज एलर्ट जारी किया 23 तारीख को भी इन जिलों के लिए औरेज एलर्ट जारी किया गया बतादे अगले 5-7 दिन प्रदेश के अधिकतर जिलों में बारिश की एक्टिविटी बनी रहेगी कहा जा रहे हैं कि मौनसोन सिस्टम उपर की ओर शिफ्ट हो रहा है इसलिए उत्रकंट में आने वाले दिनों में बारिश की लाइक्ट टू मौजरेट एक्टिविटी बनी रह सकती है युद्धो जनतंत्र टीवी तो शेले फिलाल उत्रकंट के बाद में मेरे साथ इतना है आप देखते रहें जनतंत्र टीवी नमस्कार